सबसे पहले सभी को नवश्कार इस शोग के बारे में मैं थोड़ा बता दूँ आपको कि मैं लाफ्ते शेफ में as a judge ले कर रहा हूँ और मैं लोगों को यहाँ पे जितने stars हैं मेरे साथ जो भी stars participate कर रहे हैं उनको guide भी कर रहा हूँ उनको सिखा भी रहा हूँ और हम एक एंग दिखा रहे हैं जो की cooking का एंगल है कि वह cooking कैसे करते हैं और मेरा काम यह है कि by the end of the show उनको लोग इस तरह से देखे कि हाँ इनमें खाना वनाने की वी कला है हाँ इनका दूसरा काम बंद हो जाए और फिर यह restaurant खोल ले हैं मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ ही रेस्ट्राइंट क कर餐 देखे कर देखे करना दूसरा को क्या है जब बनाता हूँ को कि नहीं बनाता है फिर तुम तो अब चूपी रहो हुआ तो सिर्फ जीते हैं यह यह तो सिर्थे निकल पाजिए यह बनाना था बसंद भुद तरह से थी तो गैजिक्स लेकिन सिखाई नहीं जाती है यह ना समय लेना के पहले सिखाते हैं मतलब पताया जाता है कि यह हमें फसाद देते हैं सब को खड़ा करके कि आज आपको material तो सब मिल जाएगा लेकिन आपको सिरफ बनाना है आप देखे कितना मुश्किल काम है लेकिन यह किसी तरीके हमसे बन बढ़िया तरीके से यह लोग निभा रहे हैं बना रहे हैं और मुझे सर्प्राइज कर रहे हैं यह बहुत इंपर्टन चीज है मुझे बिलकुल नहीं मिले हैं एक्जैक्ली बता हूं तो यह बहुत ही डिफरेंट मतलब हमेशा होता है या तो लाफ्टर लाफिंग वाला अप्षी मजाकवला शू आपको कुकिंग का शू होता है बड़िये बहुत इफरेंट चीज है कि मतलब अक्टर्स और हमाइस रहे बड़े बड़े कमीलियन्स हैं उनके साथ जो फन होता है कुकिंग करने में एक्शली बता हूं जब कुकिंग स्टार्ट होती जो बहुत सी अब मतलब करएं हम कितना भी तो इसमें अगर आता नहीं तो खराबी होगा और ये बड़ी किरपा है सबसे पहले यही ख़तम करती है मैं भी स्टार में इनको दो स्टार मिले हैं एक लगाने वाला और एक लगाते नहीं मैं दूरी रहता हूं मैं भी स्टार मेरे इस पूरे करियर में I have had lot of good-looking partners, very hot partner लेकिन सबसे hottest जोड़ी आज तक मेरी बनी है अगर किसी के साथ, वो है सुदेश जी के साथ, शुकर है, मैंने कहा कि यह दिर दुरुद बोलते हैंगे सुदेश जी इस मेरे पार्टनर और मैं बहुत खुश हूं कि कृष्णा के साथ मेरी जोड़ी सबने देखिया बहुत प्यार दिया है सुदेश कि आपको पता है, हमेश्या वो नकली लड़की बन कि हाता है पहली बार असली मिली है मुझे अगध感 वह बहुत खुश है सबसे जदा खुश मैसा पह हुख्यूं के लिए चुकिण बहुत ज़्यादे कि मेरे लिए कुकिंग बहुत जदा चालेंज के। मेरे लिए कोगिंग बहुत जादा चैलेंग है जो जाए दिख रहे हैं प्लीज, डोंट टॉक आप रागा रागा मेरे लिए जे जेरली बहुत चैलेंग है क्योंकि मैं अगी चीज बना सकता हूं वह है चाय उसमें बेस्टे है वह हमें यह देखकर प्यार करेंगे यह तो फ़नी इससे फन भी करेंगे थोडा सा इस तो अब परफेक्शन इस बोट जोड़ा सा जोड़ा जोड़ा गाइश अली एंड राहूल आव विन जोड़ा जोड़ा रहा हम यह खुद अपने मुझ तो नहीं कहना चाहते help अब हुद अब हुद फैना जाया करेंगे किया कह आई तो इस तो क्या रहा है थी तटकित? छोड़ा है чистोड़ा का अज़ा वाय हता है तो जोड़ुतनों को प्रस्तों की निया कि दिष्गा रहा है चुडेल आ गया है आजो आ गया है आप लोग यह ना सोचना कि है ही चुडेल यह मतलब बहुत अच्छी है यह हॉट चुडेल है बिल्कुल मिर्ची वाली है यह जब शो देखेंगे एक चीज़ जरूर लेगना कि पाजी किसी और को स्टार देना दे जिस टेबल पर लड़क आते हैं सार आपको देखें सार विल्कुल विल्कुल ताकि आप लोग अच्छे से खाना बना सको इसलिए करता है इस बार इनको दो स्टार मिले हैं कई बार किसी और को मिल रहे हैं तो यह आगे चलके जैसे इवाल होंगे और थोड़ी सी सीरियस नेस दिखाएंगे तो कि इन में एक बहुत बढ़िया शेफ को बढ़िया खाना बनाने वाला दिखेगा हो सकता आगे चलके यह रेस्टांट चेंज बना लें सर ने की जब शो एंड हो जाएगा और लास एपिसोड होगा तो आप लोग हरान हो जाओगे कि आप कितने अचे शेफ बनने होंगे औ कि अचे हम एसा लग रहा है क्युकि ऐसी चीज़े कुछ सीखने को मिल रही है आज तक हमें पता है कि लड्डू कैसे बनता है मुझे भोबी का लड्डू कैसे बनती है वो सब हमने आप शीका है और इस भूड बने बहुत अलग सी चीज़े बनाने में है अली की बात कोई म कभी इनको मिल गया है तो कभी इनको मिल गया और कभी इन दोने को मेल गया किसमे क्या है कर थे कि आपको मिला है मिलन ने ले छाह बहुत आप सभी किया रिखान एक अगा फिल्ट राजमा चावगर यार मेरा तुनावन वाज़े वह बना नी सकता है दाल चावगर बहुत ही जह मतलब मतन रोगन जोश है क्या बना दोगे हम बोल नी सकते क्योंकि फिर इन्होंने बनवाना ही नी वह को अब ही बतायता हूं सबको मेरा फेवरेट मिर्ची का अलवा है वह कभी बने वाउगो अब से का अब से का अब से अब से अब शेयर्स अब बढ़ इस वाग तो जर्नी बिगिन हुई है लेकिन surprisingly अभी तक कुछ लोगों ने आउट परफॉर्म किया है जैसे आज मैंने अली को और राहूल को देखा आउट परफॉर्म किया है और वैसे ही करन ने और अर्जुन ने भी आउट परफॉर्म किया है बहुत ही मज़िदार इसके पहले लड़ू बने थे मेरे खाल से अंकिता ने बहुत आउट परफॉर्म किया विकी ने भी बहुत आउट परफॉर्म किया इन्हों ने भी जिलेबी बनाई है तो आउट सेय्ट चीजें देखने को मिल रही है और यह जैसे मैंने बताया पहले एपिसोड में कि आगे चलते-चलते मुझे ये बहुत उभरते हुए कुक्स या शेफ्स या किचन में बहुत बढ़िया खिलारी देखते हुए मिलेंगा अली, जिस दिन अपसेंट होगा, उस दिन कलिका चांस होगा अल्च जिसे खाने को सबस्ता है भी मय खाली चावल भी हात लगाते हैं नमक के सारे को इसमें भी टेस्स दाज हा जैरी तो मेरे गोगोगा है विज्फ जैएना को तो अच्छा धना जचाने को जाए लगता लीजा गारें? we are loving it हमें शूट करने में बहुत मज़ा रहा है and I think उसले ही मज़ा सब को देखे जी जी I'm sure I'm sure एक अलग एंगल दिखेगा मतलब कुकिंग में मस्ती दिखेगी और सब लोग एंजॉय करेंगे और जिस दिन से ये शुरू किया है वाकिए घर की कदर होनी शुरू हो गई है कि बहुत ही मुश्किल काम है हम फटा फटा बोल देते हैं ये बनाओ जल्दी करो ये अब पता चला कि हमें तो एक बार दोबर बनाना पड़ता है वो सारा दिन हम उनको बोलते हैं बनाओ वो बनाओ तो बहुत ही मुश्किल काम है सबको ही मतलब इज़त करनी चाहिए जो घर पे खाना बनाते हो गई थे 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 झाल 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 झाल